नमश्वार दोसों आप शबी का बहुत बहुत श्वागते दोसों शच्चाई शुनकर आँखों में आशु ना जाए तो फिर कहना जिया दोसों हम आप शबी को बता दे कि अब आप रंकशी राजा बने वाले हो जिया दोसों हम आप शबी को बता दे कि आपने अपने जुन आजाता है आपकी गाल में एक परिशानी खत्म होती है तो कोई नया परिशानी आजाता है जरॉँकार में कभी आप। दिल कुष नहीं हुए हैं चाति लोग आपको परिश्म करते हैं आपकी भावनों कि कोई कदर नहीं करता जो आप कहना चाहते हैं लोग उन्हें खिलियां उड़ा देते ही दोसों आपकी जुन कालक में बहुत शारेशे दिन आए हैं जिन में आप अपने आश्वों को लेकर श्वेंग बेठे हैं फिर भी किशी को आप अपने दिल की हाल नहीं बताए तो दोसों हम आप शबी को बता द दोसों आज के विडियो में हम आपको दो जनकारें लेफिंग जो आपको शमदाने वाले हैं दोसों आप उने द्विक लेखाँं से स्नुश्यार करें इसकी प deal और दोसों यह आपके जीवन का शवाल है आपकी उनकाल में जो पिरिशानी लगतार कई वर्षांस चल रही है दोस्तों उन शवमी परिशानियों का श्रभा धौन अच्री विड़ी नत के सच्चची भाबद आपके परिशानी हंड्रेट पैट्रर्ण जरजड्श करते हैं जी हं दोस्तों विडियों को प्रा Dzra et हम दोस्तों भी भुलीक रशन दिव भुलिनात के शच्चे भगते हैं दोस्तों वीडियो को प्यारा लाइक कि और कमेंट भुक्स में शच्चे बंसे जयशन देब जयए भुलिनात लिग दे और भगवान बहुत होगी मतन啊 दोसों आप बढ़ती cooperative ही दोस्ention कभी आपको शपल होते नहीं देखषबते गीचौह Vet एक चीजा करेंगी कि भी होते हैं जब आपके मन में प्रश्णता होती है जब आपको qaj a नशीमिलती है तो दोसों यहीival आपके खिलाब कुछ ना कुछ नया शुनेंतर ज़रूर बनाते हैं जिससे कि आपकी वह खुशी आपसे चिंग जाए लेकिन दोस्तों यह बात तो हुई बाहरी दुश्मनों की लेकिन दोस्तों उसका क्या करें जो कि आपके घर के अंदर ही बेठा हुआ है दोस्तों एशे लोग जो आपके करीबी होते हुए भी आपका अच्छा नहीं चाहते या लोग आपके शबसे बड़े दुश्मन होते हैं दोस्तों हम आप शुगो या बात बताना चाहेंगे कि अगर आपको आपकी जरुत की मुताबित कुछ नहीं भी मिला तो भी आपने काम चला लिया है जिसे तेसे करके अपने जुनकाल में अपने जुनियापन करते हैं आप हमेशा दुसरों को खुशी देने के लिए अपने शबी एक चाहों को अपने शबी अर्मानों का गला दबा कर आप उन्हें खुशियां देते हैं जिया दोस्तों आपने शई सुना आज हम उन लोगों की बात कर रहे हैं जिनकी आज तक कभी भी कदर नहीं हुई और दोस्तों इसका रीजन यह भी है कि आपने जिनके लिए सब कुछ नचावर कर दिया अपने पास कुछ नहीं रखा जिनके लिए वो दोस्तों हमेशा उसके बारे में ही सोचते रहें लेकि दोस्तों उन लोगों ने आपके फीलिंग आपकी एमोशन्स या फिर कई आपके ज़जबातों का कभी भी कदर ही नहीं किया जीज दोस्तों आपकी राश्यवालों को हम वया बात बताना चाहेंगे कि आप लोग दूश्य तो सेर की तरह होते हैं आपके शात चाही की जितना भी बुरा क्यों न हो आप लोग पलट कर सबसे अच्छाई रहते हैं सबके शात अच्छाई करते हैं जे दोसों आपके मन में कभी भी दुसनों के प्रती द्वेश की भावना हिंता की भावना या प्रियोग हैं तो किशी के प्रती बुरा वैवा आपके अंदर नहीं आया जे दोस्तों यहां पर हम आपको बात बताना चाहेंगे कि हर इंशान की शेहन करने की कोई शक्ति होती है कोई शीमा होती है पर फिर भी आपकी राशी वाली लोगों की सबसे अच्छी और दिल चल्स बातिया है कि आपका अगर शब कुछ लुट भी भी हो जाए बरवाद भी हो जाए यह कहें तो सब कुछ भिखर जाए फिर दोस्तों आप पना जो आत्मिश्वास है आत्मान शमान है उन्हें कभी खोते नहीं दूसरे के शामने गिड़ गराते नहीं जादो सुआप हमेशा खुद को एक शरुष्ट सक्तिमान बनाना चाह करते हैं दूसरे के आगे भीक मांगना गिड़ गड़ाना आपकी कोई जो है आदत नहीं होती उनमें आपको कोई दिल्चस्पी नहीं होता अगर आप कोई काम करने की ठाल ले तो दोस्तों आप उन्हें पूरा करके ही छोड़ते हैं क्योंकि आपके राशी वाले जो लोग इस तरह उनके प्यार में शामने वाले के प्यार में पागल हो जाते हैं कि आप लोग अपने पार्टनर की छोटी से चोटी बात को भी अपने दिल पर लगा लेते हैं उनके इमोशन से आपका इमोशन बहुत जल्दी जूड़ जाता है और दोस्तों इतना जल्दी आप भा ढर्मान भड़ लेकिन रहातं हैं कि अगला व्यक्ति है आपके भावनों को शमय नहीं पाते आप बहुत ज bilmiyorum आपको थुगरा देते हैं मिर्देसे में आपका दंकर फूटता आभाई मानों शमंदर में ही आग लग गई हो जी दोस्टों और शेये शेहन से निसनाम आपके राशी के सभी लोग होते जैब समयधार होनेके इस दयावान होते हैं कभी किश्य के ऊपर आँच भी नहीं आने देते दोसों जूनकाल में अगर आपके श्रामने कोई इंसान गिर रहा है मर रहा है तो दोस्तों इसे में आप उन्हें गिरते-मर्ते नहीं दे पाते दोस्तों यूँ कहें तो आप मदद करने के लिए आपके पास जितना भी कुछ होता है दोस्तों आप आगे बढ़ते हैं और उनकी मदद करते हैं दोस्तों आपके राशी वालों के शाथ इसा देखा गया है कि आपकी जो अच्छाई होती है उन्हीं के वजशे आप हमेश्वा गड़े में गिर जाते हैं आप चाहते हैं कि हम किश्य का बुरा नहीं करेंगे जुनकाल में जो भी व्यक्ति है उनके शाथ रहेंगे मिल बांट कर चलेंगे लेकि अख्षर आपकी अच्छाई ही आपको जो गड़े में गिराते हैं आपके अच्छाई ही आपको जो लोगों के शाव ने बुरा बना दे तो स्टों आपको भी अपने जुनकाल में कुछ बातों का व्यूशेज ध्यान रखना है कि ज़्यादा भोलेपन बनने का प्रयाश नहीं करना है दोस्वों कोई दूसरा इंशान जिसको आपने अपना शमझ कर उसके लिए सब कुछ किया और वह इंशान आपकी रिस्पेक्ट ना करे आपकी फिलिंग को हर्ट करे आपको कुछ भी ना शमझे इशे भी बहुट से लोग है जो आपकी अपना फाइदा निकालते हैं आपको यूज करते हैं इसितमाल करते हैं और जब उनका काम बन जाए तो दोस्वों फिर आपको वह पेजज़क छोड़ देते हैं और फिर आप उपसmente बाद भी ने करते हैं क्या दोस्तों ये शभजो घटना है हम आपको बता रहे हैं। ये शभजा बखटना है आपके शाथ नहीं हो रहे है। ये दोस्तों आपके राigh हमें इसमेर कमेंट की द्वारा जरूर बताएगा। क्या दोस्तों ये लोग आपके जियोन में नहीं हैं हमें अपना जवाब कमेंट में लिख कर जरूर बताईएगा दोस्तों हम आपको बताना चाहेंगे कि आपकी राशी की लोगों का जो दिल होता है वो बहुत बड़ा होता है दोस्तों आप लोग शरब को बहुत जल्दी मा का आ गया है वेल्यू में बाताने का टाइम आ गया है जब उसको आपकी एहमियत का पता चलना चाहिए आपका दोस्तों大哥 alim हैं शिर्प आपको एक बात का ध्यान रखना है कि वही गलती आपको वापस अपने जोन में नहीं दो रहना जो गलती आपने पहले की है उसे दोबारा शे आप करके अपनी लाइफ में और भी ज्यादा मुश्किलें खड़ी कर सकते हैं ज्यां दोसों आपका दिल्वेश्य त और आप लोग एक बार फिर उन्हें माप करके उनके पीछे लग जाएंगी तो दोसों अब आपको अपने जुर्काल में बिल्कुल भी नहीं करना है ज्यां दोसों अब चलिए आपको बता देते हैं कि आखिर आपकी फिलिंग आपकी इमोशन की आपकी भावनों की कदर बता दें कि कल्योग के महराज बगवान शुर्डेव की किरपादिष्टी अब आपके उपर पढ़ने वाली है जैंदोसों जिसा कि आप खानते हैं कि शुर्णेव अभी वक्रिवस्ता में चल रही है और इस चाल के वज़ीशन की किरपादिष्टी आपके उपर पढ़ र जरूर मिलने वाला है दोस्व आप शिर्म को बता दे दोस्व जो लोग आपके शाथ बूरा किये है आप उशे पलट कर कुछ नहें कहते लेगिद दोस्व आप शिर्म को बता दे कि अब वक्त आ गया है जब आपको भी जवाब देना है जिया दोस्तों आप शमय आगया है आपकी जवाव देने का क्योंको अब श्वेंग कल्यूक की महराज शंडेब आपके शाथ हैं उन्होंने आपका हांथ पकड़ लिया है और अब आपकी शारी प्रिशनियां दूर करेंगे दोस्तों आपको जितने भी दुखाए हैं उनका की कल आपकी जुंकाल में परिवर्तन होना शुरू हो जाएगा और आने वाले महीनों में परिवर्तन होंगे यह चाहिकत ब्रew अपके निय reconcile Sum को जरूर समझेगा दोसों अब आपका शमय जल्द सी जल्द बदने वाला है बस आप अपना कर्म करते रहें दोसों आप शुब को बताना चाहेंगी कि अब आपको अपने जुनकाल में बहुती बड़ा शुबलता मिलने वाली है जिनके बारे में आपने कभी शपने में भी नहीं शोचे होंगी ज्यादोसों आप शबी को बयापाद बता दें कि आपकी कुंडली में शाबित होने वाली है आपके एक नई जिन्दगी शुरू होने वाली है अब आपकी एक अलग पहचान बनने वाली है शमाज में भी आपका मान शमान बढ़ने वाले हैं कम्याभी के द्वार आपके रास्ते पर आने वाले हैं आप शुबी को बता दें कि दोसों यह जो शम शिक्षा नोकरी वैपार के चेतर में नए खुशकबरी मिलने वाली है और दोस्तों यह में आपको वह गलतिया नहीं करनी है जो आपने पिछले करने की आपको शकता है कारेष्यतर में आपकी किश्मत का पूरा श्योग मिलेगा आपको जो भी महनत है उनका पूरा-पूरा फल प्राप्त होगा इस दौरान आपकी लोट्री भी लगशक्ति हैं श्माल में मान्समान बढ़ेगा आपके जीवन में खुशी आने वाली है जै अब आपको फिर्शे प्राप्त होगा और फिर चेतर में आपको पदनती प्राप्त होशकता है वैपार में चल रही आपकी इसारी परिशानिया अब धीरे-धीरे खत्म हो जाएंगे दोस्तों आएके नए श्रोत अस्तापित होने वाले हैं प्रस्तितियां धीरे-धीरे बद इसके शाथी दोस्तों शनिवार की दिन काले तील, काला कपड़ा, कंबल, लोहे के बरतन, उड़त की दाल आप जितना होशकी गरिबों में जरत मंदों में दान करें शनिवार की दिन बंद्रों को गूर और चने खिलाएं एवंग अनुमान चल इशा का भी पाट करें इश मंत्र है ओम शन शंचराई नमा दोस्तों इस मंत्र का एक शौट पर जाप करेंगे तो दोस्तों बगवान शुनदेप की गर्पा आपके जुनकाल पर निरंतर पढ़ती रहेंगी इस जाद दोस्तों आप शिवार बता दें कि मंगलवार और शनिवार की दिन बगवान हमान